आई पिल में आज मुंबई इंडियन्स और दिली कैपिटल्स के बीद दूबई इंटरनेशनल स्टेडियम में सीजन का 51 वा मैच खेला जा रहा है दरसल इसमें मुंबई ने टॉस जीत कर पहले बॉलिंग करने का फैसला किया है दरसल आपको बता दे इस मैच में दिली की टीम जीत दर्च कर प्ले आफ के लिए कौलिफाई करने की कोशिश करेगी वहीं मुंबई इंडियन्स पहले ही प्ले आफ के लिए कौलिफाई कर चुकी है फिलहाल मुंबई 16 अंग के साथ पॉइंट स्टेवल में पहले नमबर पर है वहीं दिली की टीम 14 अंग के साथ तीसरे नमबर पर है इस सीजर में जब इससे पहले ये दोनों टीम ए आमने सामने आई थी तो मुंबई ने बाजिमारी थी ऐसे में दिली पचली हार का बदला लेने के रादे से आज मैदान पर उत्री होगी वहीं प्ले आफ में कॉलिफाई करने के लिए दिली को इस मैच को जीतना काफी जरूरी है अगर मुंबई ये मैच जीत लेती है तो दिली को अपने अंती मुकावले में RCB के खिलाब हर हाल में जीत तरज करने होगी वहीं अगर आज पिच की बात की जाए तो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम साइज के हिसाब से काफी बड़ा है लेकिन टूनामेंट की शुरुआत की तुलना में अब ये विकेट काफी बदल गया है यहाँ स्पीन गेंदवाजों को मदद मिल सकती है ऐसे में तोनोट टी में दो दो लीड स्पीनर के साथ उतरी हैं हाला कि बल्लेवाजी करना इस पिच पर भी असान होगा वहीं मौसम की बात की जाए तो दूब्य इंटरनाशनल स्टीडियम में केले जाने वाले इस मुकाबले में मौसम बिलकुल साफ है आला कि खिलाडियों को यहां वीशन गर्मी का सामना करना पड़ेगा यह दो फैर का मैच ऐसे में इस मैच में उसकी कोई भूमिका नहीं रहेगी वहीं अगर आज की दिल्ली कैपिटल्स की संभावित प्लेइंग लैवन की बात की जाए तो इसमें मारकस, स्टोनिस, सिम्रोन, हेटमायर, अक्षर पतेल, काघिसो रवाडा, आराश्वीन, एंडरे खिलत वे दिखाए देंगे वहीं मुमे इंडियन्स की संभावित प्लेइंग लैवन की बात की जाए तो इसमें क्विंटन डिकॉक, इशान किशन, सूरे कुमार यादव, सौरभ तिवारी, कुनाल पांडिया, हर्दिक पांडिया, कारन पॉलाड, जेम्स, पैंटिंशन, राहुल चाहर, ट्रेंट बोल्ट, जस्पेट पुम्रा खिलत वे नजराएंगे ANP News Room Key Report